नमस्कार, आप ये लाइव तस्वीरें देख सकते हैं इस समय जिला yamunanagar के जिला सचिवालय से, जहां पर भाजपा की नेत्री पर काफ़ी गंभीर आरोप। जी हां, वार्ड नंबर छः की पार्षद पर काफ़ी गंभीर आरोप इस युवक के द्वारा फिलहाल लगाए जा रहे हैं। क्या कुछ पूरा मामला है, क्योंकि इनका जो आरोप है शिकायत के हिसाब से कि पुलिस प्रशासन द्वारा मेरी मेहनत की कमाई हड़पने बारे पार्षद पर आरोप, पुलिस के साथ मिलकर उनकी मेहनत की कमाई हड़पने बारे, जिसमें काफ़ी गंभीर आरोप, जिसमें पार्षद द्वारा इनकी अ, एक शिकायत अर्जुन नगर चौकी में दी जाती है और उसके बाद क्या कुछ पूरा मामला होता है, इन्हीं से एक बार बातचीत कर लेते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अक्षय सैनी है और मेरा गोडाउन का नाम है राम। तो मैं प्रीति जौहर के गोडाउन पर पिछले आठ नौ सालों से काम करता था। इस बार दिवाली के टाइम पर मैंने उनको उनको पैसों की नीड थी, इसलिए मैंने उनको कुछ उधार पैसे दिए दो लाख इकसठ हज़ार, जिसमें से मेरे को एक लाख रुपए उन्होंने दे दिए थे। मगर जो एक लाख इकसठ हज़ार हैं और मेरी सैलरी वो दिवाली के बाद दे, देने का वादा हुआ था। तो वो जब मैंने बा, बात की इनसे तो इन्होंने कहा कि हम तेरे को दे देंगे पैसे, ऐसा करके मेरे को लारा लगाते रहे। तो मैंने इनसे पैसे नहीं मांगे, मगर एक दिन अचानक से शालू भैया जो प्रीति जौहर के हस्बैंड हैं उनकी अचानक से मृत्यु हो जाती है। और मृत्यु के तेरहवीं के बाद एक हफ्ते बाद जब मैंने उनसे पैसे मांगे तो उन्होंने मेरे को ये बोला, उन्होंने मेरी कंप्लेन कर दी साथ ही अगले दिन।
आपने पैसे किससे मांगे? क्या पार्षद से आपने पैसे मांगे? किससे मांगे?
पार्षद के घर में शोक का माहौल था, इसलिए मैं पार्षद के घर से पैसे मैंने नहीं मांगे। जो पार्षद के भाई हैं जो दुबई में रहते हैं, मैंने उनसे बात की व्हाट्सएप चैट पर। तो जैसे ही बात हुई है उससे अगले दिन ही मेरी पुलिस चौकी में कंप्लेन दर्ज हो चुकी थी, क्योंकि मेरे को शाम को फ़ोन आया कि राम सैनी बात कर रहे हैं, आप जल्दी से थाने में आ जाओ। मेरे साथ बहुत अभद्र भाषा का प्रयोग किया एएसआई विनोद कुमार ने। उन, उन्होंने मेरे साथ गाली गलौज से बात की और ये तक कहा कि अगर जो तू थाने में पाँच मिनट के अंदर नहीं आया तो तेरे लिए बहुत बुरा होगा, तुझे उठा के लेके आऊँगा घसीटते हुए। तो मैं घबरा गया, मैं थाने में पहुँचा क्योंकि मेरी कोई गलती ही नहीं थी। तो मैं थाने में जब गया तो मैंने उनसे पूछा कि मेरा कसूर क्या है, तो उन्होंने कहा कि तेरे खिलाफ ऐसे ऐसे करके कंप्लेन की है। उन्होंने
किस चीज़ की कंप्लेंट आई थी उनके, उनकी तरफ से किस चीज़ की कंप्लेंट की गई?
उन्होंने ये कहा, इन्होंने मेरे साथ और मेरी मम्मी के साथ अभद्र भाषा, गाली गलौच और छेड़खानी का आरोप लगाया, ऐसे करके मेरे खिलाफ कंप्लेन थी। और मैंने उनके भाई को जो मैसेज किया उसमें भी अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया है। जब मैंने, मैं जब वहाँ पे रो रहा था तो मैंने एक सज्जन को कॉल किया जिनको मैं जानता था, तो वो पुलिस स्टेशन आए, राजेंद्र धीमान अंकल जी।
जी।
तो इन्होंने मेरे को रोते हुए वहाँ पे देखा तो इन्होंने एएसआई विनोद कुमार से पूछा कि हाँ जी, इसके खिलाफ आपने ऐसे, ये बच्चा क्यों रो रहा है और इसके साथ ऐसे भाषा का प्रयोग क्यों कर रहे हो? तो उन्होंने कहा कि ऐसे करके इसके खिलाफ इसने जो ये उनके भाई के साथ बातचीत की है उसमें गाल अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया है। जब मैंने उनको चैट दिखाई उनके भाई के साथ मैंने क्या बात की, तो उसमें किसी भी तरह का अभद्र भाषा का प्रयोग नहीं किया। वो बात इन्होंने एएसआई को बताई, तो आपने उसके खिलाफ झूठी कंप्लेन क्यों लिखी? तो एएसआई विनोद कुमार ने मेरे भाई को भी कॉल मारी और बोला कि भाई अपने भाई की जमानत करवा के ले जाओ। वो मैं आपको रिकॉर्डिंग सुना
तो क्या अभी तक आपके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज हुआ उधर से, पार्षद की तरफ से?
नहीं, अभी तक मेरे खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ।
तो फिलहाल तस्वीरें आप देख सकते हैं, काफ़ी चौंकाने वाली बात फिलहाल यहां पर की जा रही है। एक पार्षद द्वारा एक युवक पर, एक पार्षद द्वारा एक युवक पर जो है आरोप लगाए जाते हैं, अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया, अभद्र टिप्पणियां की गई और किसी अश्लीलता शब्द के प्रयोग किए गए, इस तरीके का पुलिस में शिकायत दी जाती है। पर लेकिन उसके बाद एक सज्जन यहाँ राजेंद्र धीमान जी वहाँ पर खड़े होते हैं, वहाँ इन्हें फ़ोन करके बुलाया जाता है। तो ये पुलिस को फ़िलहाल समझाते हैं, उनको बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि इसकी गलती क्या है। और उसी समय जो उसके घर, राम के घर उसके भाई को फ़ोन करके ये कहा जाता है, पुलिस के द्वारा कहा जाता है कि इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुका है, इसकी जमानत करा लीजिए। एक बार सुनने का प्रयास जरूर करते हैं।
मेरे पास ऐसे विनोद कुमार की कॉल रिकॉर्डिंग्स है जो मेरे भाई के फ़ोन में सेव हुई थी, वो मैं आपको रिकॉर्डिंग सुनाता हूँ।
हेलो मैं विनोद ऐसा ही बोल रहा भाई आप राम के भाई बोल रहे क्या?
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
भाई हाँ, आपके भाई की अपने भाई की जमानत करा लेना क्योंकि इसने ना यहाँ गाली गलौज तो कुछ अब- अभद्र भाषा का प्रयोग कर रखा है।
किसके साथ? कहाँ पे जी?
सालू मैडम के साथ सालू जोर है जो सी।
बात करा दो एक बार भाई से।
हाँ?
बात।
तो फिलहाल आप देख सकते हैं पुलिस की तरफ से किस तरीके से फ़ोन पर कहा जाता है कि इसके खिलाफ इसने जो है पार्षद के साथ जो है काफ़ी गलत व्यवहार किया है, अभद्र टिप्पणियां की है और इसके खिलाफ मामला दर्ज हो चुका है और इसकी आकर जमानत करा लीजिए। फिलहाल मुकदमा दर्ज नहीं होता तो जमानत किस चीज़ की? तो आपका कहने का क्या मतलब है, ये मिले हुए हैं आपस में, गलत पावर का यूज़ किया है?
जी हाँ जी, ये सरासर क्लियर होती है बात। जब मेरे खिलाफ कोई सबूत ही नहीं तो इन्होंने कंप्लेन लिख कैसे ली, और जबकि मैं तो मिला ही नहीं प्रीति जौहर से, तो इन्होंने कैसे छेड़खानी का आरोप लगा दिया गया। तो मेरे को साफ ये क्लियर होता है कि हाँ ये आपस में मिले हुए हैं, क्योंकि प्रीति जौहर जो मैडम है वो भाजपा से है, उनकी जान पहचान बहुत ऊंचे अधिकारियों से भी है। तो प्रेशर के इन्होंने सोचा कि हाँ सरकार अपने पास है, तो इन्होंने झूठी कंप्लेन पैसे हड़पने के लिए मेरे खिलाफ कंप्लेन करवा दी गई। उसमें पैसे हड़पने में भी ऐसे ही विनोद कुमार का भी हाथ होगा, क्योंकि तभी तो उन्होंने झूठी कंप्लेन लिख ली मेरे खिलाफ। बिन सबूत,
तो आपके घर वालों को भी ये कह दिया गया कि आ, आपके घर वालों को कह दिया गया फ़ोन करके कि इसकी जमानत करा लीजिए, जबकि कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ।
जबकि कोई मुकदमा ही नहीं है। मुकदमा किस बेस पे है, जब मेरी तो मुलाकात ही नहीं हुई। साथ साथ ये झूठी कंप्लेन है मेरे पैसे हड़पने के लिए। मेरा पूरा साल ख़राब हो गया, मेरे मेरे मेरी फीस तक नहीं दी गई मेरे से कॉलेज की। घर वाले कह रहे कि हाँ भाई अब ले ले पैसे इनसे ही। मेरी लाइफ, मेरा पूरा पूरा होल करियर, मैं बीएससी नर्सिंग का स्टूडेंट हूँ, मेडिकल स्टूडेंट, मेरा सारा का सारा करियर ख़राब कर ख़त्म कर दिया इन, इन इन्होंने। इनकी जब इनको मदद की नीड थी तब तो मैं ये मेरे आगे हाथ जोड़ने लग गए थे कि राम चलो देख लेना, प्लीज़ हेल्प कर दो कुछ। तब तो मैंने अपनी गाड़ी बेच दी, अपनी बाइक बेच दी इनकी पूर्ति के लिए। अब ये कहते हैं कि हाँ भाई हम तुझे एक रुपया नहीं देते और मेरे खिलाफ कंप्लेन कर देते हैं।
तो फिलहाल तस्वीरें देख सकते हैं, युवक काफ़ी परेशान है, युवक काफ़ी निराश है। एक बार धीमान जी से बात कर लेते हैं। राजेंद्र जी, क्या जिस समय अभद्र भाषा का पुलिस के द्वारा प्रयोग किया गया था, क्या आप वहीं मौके पर ही थे?
उस टाइम मैं मौके पे पहुंचा था, जब भी पहुंचा था उससे दो मिनट पहले, तो ये लड़का भी आ गया उस टाइम, तो इससे बात करी तो एएसआई विनोद कुमार कहने लगे भी इसने प्रीति जौहर के प्रीति जौहर ने इसके खिलाफ कंप्लेंट दी है भी जिसने इसके साथ अभद्र व्यवहार किया है, गाली गलौज की है, अश्लील शब्द इस्तेमाल किए हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था।
उसके बाद हमने चौंकी इंचार्ज रजत शर्मा जी से बात की, उनको ऑडियो चैट भी दिखाया इसके, तो उसमें कोई कुछ ऐसा नहीं पाया गया जो इस लड़के के खिलाफ हो। प्रीति जौहर ने इसको लड़के को जो पैसे देने थे वो इसके पैसे हड़पने के चक्कर में इसके खिलाफ झूठी कंप्लेंट लिखाई है।
तो कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि उसके भाई को मैसेज किया जाता है, पैसे मांगे जाते हैं, पार्षद के भाई को पैसे मांगे जाते हैं और अगले दिन ही कंप्लेंट आ जाती है, क्या लगता है आपको, क्या मंशा होगी?
प्रीति जौहर के भाई जो है वो दुबई में रहते हैं। दुबई से राम इसकी राम की बात होती है ऑडियो चैट से, व्हाट्सएप चैट से, तो उसमें कोई ऐसा नहीं पाया गया। अपना रजत शर्मा जी ने देखा वो चैट, उसमें इसके खिलाफ कुछ नहीं पाया गया। ये सिर्फ क्या है, प्रीति जौहर की जो वार्ड नंबर छः की एमसी है उसकी और ये चौंकी विनोद कुमार जो है एएसआई उसकी मिलीभगत है, भाई इस लड़के को दबा करके इसको पैसे ना देने पड़े, इसके ऊपर झूठा मुकदमा दर्ज कर दें।
तो कहीं ना कहीं कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, परेशान किया गया, प्रताड़ित किया गया लड़के को, तो कहीं ना कहीं पुलिस और पार्षद के जांच के बाद कार्रवाई करनी चाहिए पुलिस को।
पुलिस प्रशासन के ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए। जब उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज है ही नहीं कुछ, कोई कंप्लेंट ऐसी है ही नहीं, उन्हें झूठी कंप्लेंट लिख के इसको दे दी है और उसके बाद एएसआई विनोद कुमार इसको फ़ोन करके बोलते हैं इसके घर, भाई इसकी जमानत करा लो, हमने इसके ऊपर मुकदमा दर्ज कर दिया। अभी कौन सी धारा में इसके मुकदमा दर्ज कराया इसके ऊपर, उसका सबूत तो दो कुछ है।
कोई नंबर होगा, शिकायत नंबर होगा, वो भी पूछा जाएगा।
कुछ नहीं, कुछ हाँ सब कुछ पूछा जाएगा, चौंकी इंचार्ज से मिलेंगे, उसे पूछेगा भी क्या कार्रवाई करी इसके ऊपर तुमने और किस बेस पे करी है, उसका सबूत तो दो हमें कुछ। अगर इस लड़के के खिलाफ जैसे प्रीति जौहर ने इल्ज़ाम लगाया है भाई मैं इसको मेरे साथ बस बदसलूकी की है या मुझे गाली गलौज से बात की है, उसका सबूत पेश कर दे। जो लड़का इस लड़के को सजा कानून देना चाहेगा उसके लिए मैं मंजूर, तैयार मंजूर है, हमको कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल तैयार है जी।
बिल्कुल तैयार है, तो आप मौके पर पहुंचे थे, किस तरीके का व्यवहार था पुलिस के द्वारा?
लड़का उस टाइम रो रहा था जी, ये बहुत रो रहा था। जब मेरे को फ़ोन आया तो मैं इसे मिला, मगर बेटा क्या बात होगी, ये कहने लगा अंकल जी ऐसे ऐसे करके प्रीति जौहर ने मेरे खिलाफ कंप्लेंट दी है। उसके बाद हम विनोद कुमार से मिले भी केस किसके पास है, विनोद कुमार से बात हुई, वो भी उसने इसके साथ अभद्र भाषा का व्यवहार किया। उसके बाद फिर हमने चौंकी इंचार्ज जो रजत शर्मा जी है उनसे बात की, उनको हमने उसके व्हाट्सएप चैट भी दिखाए। वो कह रहे जी इसमें इस लड़के ने कोई ऐसी गलत बात तो लिखी नहीं है ना, उसके भाई ने कोई गलत कहा, उसने पैसे मांगे अपने, जब जिसने पैसे लेने वो तो सर पैसे मांगेगा।
जी।
अब पैसे ना मांगने के चक्कर में पैसे ना मुझे देने पड़े, इसलिए इसके प्रीति जौहर ने इसके खिलाफ झूठा मुकदमा दर्ज करा दिया, झूठी एप्लीकेशन दे दी, बता कि अपना इसके ऊपर गरीब आदमी है इसको फंसा के रखेंगे और मुझे पैसे ना देने पड़े।
तो कहीं ना कहीं जिस तरीके की रिकॉर्डिंग है, पुलिस तो साफ तौर पर फंसती नजर आ रही है अगर मुकदमा दर्ज नहीं हुआ होगा।
ऐसे है जी, जब मुकदमा दर्ज ही नहीं है और पुलिस वाले इसको धमकी दे रहा है विनोद कुमार ऐसा ही, तो विनोद कुमार के ऊपर भी कार्रवाई कराएंगे, एसपी साहब से मिलेंगे, विनोद कुमार के ऊपर कार्रवाई कराएंगे। भी कौन से कानून के तहत तुमने इसके घर वालों को धमकी दी? अगर ये लड़का मान लो पढ़ने लिखने वाला बच्चा है, बीएससी का स्टूडेंट है, अगर ये मान लो खुदा न खास्ता सुसाइड कर ले या कोई इसके डिप्रेशन में आ जाए तो उसका जिम्मेवार कौन होगा?
तो फिलहाल तस्वीरें आप देख सकते हैं, काफ़ी गंभीर मामला। जी हाँ, भाजपा नेत्री और पार्षद पर काफ़ी गंभीर आरोप फिलहाल यहाँ पर लगते हुए नजर आ रहे हैं। पैसे हड़पने के चक्कर में जो इस तरीके से पुलिस को झूठी शिकायत दी, जिसका ना प्रूफ ना प्रमाण ना ही आज तक मुकदमा दर्ज हुआ, और पुलिस द्वारा इस तरीके की बातचीत इसके परिवार से करनी कि आकर इसकी जमानत करा लीजिए, वो कहाँ तक जायज़ है। इससे फिलहाल yamunanagar पुलिस की भी छवि कहीं ना कहीं धूमिल फिलहाल ज़रूर होती हुई दिखाई दे रही है। लाइव तस्वीरें आप देख सकते हैं। फिलहाल शिकायत कहाँ पर दी है आपने?
सी एम इंटो पे मैंने शिकायत दी थी, तो वो डीएसपी राजीव सर के पास आई है yamunanagar में। तो अब कुछ पता नहीं कार्रवाई कैसे होएगी, कुछ मेरे को नहीं पता।
तो आपने अपने बयान वहाँ पर लिखवा दिए हैं?
मैंने अपना बयान वहाँ पे लिखवा दिया कि हाँ जी मेरे साथ ऐसे ऐसे।
तो रिकॉर्डिंग वगैरह दी है आपने डीएसपी साहब को?
हाँ जी, वो मैंने पेन ड्राइव में ये जो एएसआई विनोद कुमार ने मेरे भाई को अभद्र भाषा।
तो क्या लगता है आपको, आपने कुछ नहीं किया उसके बाद आपको इतना हरासमेंट किया जाता है? चलो शिकायतें दुनिया देती है, झूठी या सच्ची, पर इस तरीके से किसी को हरासमेंट करना बिना प्रमाण के, तो क्या लग रहा है आपको कि कहीं ना कहीं पुलिस की मिलीभगत है?
बिल्कुल है, एएसआई विनोद कुमार की जो पुलिस अर्जुन नगर पुलिस चौकी में इनकी मिलीभगत है। मैं अपने आप को मैं मारने तक की मैं, मैं मर ही जाऊँगा अब अगर जो मेरे पैसे नहीं मिले, मेरा तो करियर खत्म हो, खत्म हो गया ना। मेरी बीएससी नर्सिंग की पढ़ाई है, मेरे सपने थे, मैंने बीएससी नर्सिंग मेडिकल स्टाफ मैंने ज्वाइन करना था, मेरा सारा का सारा करियर खत्म हो गया। घर वालों को पता चलेगा कि हाँ इसके पेपर क्या सोचेंगे वो।
तो फिलहाल युवक काफ़ी निराश है, आँखों में आँसू फिलहाल आते हुए नजर आ रहे हैं, काफ़ी परेशान है। तो मेरे सभी से अपील, जो भी इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, उसे लगातार शेयर ज़रूर करते रहिएगा। और हमारी ये उम्मीद रहेगी इस मामले में फ़िलहाल yamunanagar पुलिस एक निष्पक्ष जांच करके दूध का दूध और पानी का पानी ज़रूर करें, क्योंकि इससे फ़िलहाल जो है सच्चाई निकलकर सामने आएगी कि इस युवक द्वारा बदसलूकी या छेड़छाड़ी या कोई अभद्र भाषा का प्रयोग किया गया है या नहीं। अगर नहीं किया गया तो बीजेपी पार्टी को फिलहाल ऐसे पार्षदों पर कार्रवाई फिलहाल ज़रूर करनी चाहिए। धीमान जी, क्या कहेंगे, अगर मान लीजिए इस जो पार्षद द्वारा जो आरोप लगाए गए हैं अगर वो निराधार होंगे तो क्या, क्या कार्रवाई करनी चाहिए बीजेपी पार्टी को खुद?
ऐसे जो पार्षद हैं इनको पार्टी से निकाल देना चाहिए, ताकि कि कोई भी गरीब आदमी, क्योंकि जो प्रेशर बनाएँगे गरीब आदमी के ऊपर बनाएँगे, अमीर आदमी से पंगा ले नहीं सकते। ये ये गरीब आदमी के ऊपर ही प्रेशर बनाएँगे ताकि हमारी सेफ साइड हो जाए, अभी इसको पैसे ना देने पड़े गरीब आदमी को। ये कहाँ का इंसाफ है? ये ये तो कोई इंसाफ नहीं है ना सर। उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अगर इस लड़के ने उसको कोई प्रीति जौहर को गलत शब्द इस्तेमाल किया है, उसका वो सबूत दें। अगर उनके पास कोई उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग है, वीडियो है, सबूत दे, जो भी कार्रवाई बनती है सरकार की तरफ से, कानून की तरफ से, वो लड़के का कराए, हमें कोई इतराज़ नहीं है।
जी।
लेकिन अगर पार्षद गलत निकलती है तो पार्षद के ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए।
होनी चाहिए।
बिल्कुल होनी चाहिए।
तो फिलहाल इन्होंने दोनों का पक्ष रखा है। अगर उनके पास किसी भी तरीके की ऑडियो, वीडियो या चैट या इनकी सीसीटीवी फुटेज है कि इन्होंने कोई अभद्र इस तरीके से व्यवहार किया या टिप्पणी की, तो फिलहाल जो इनके साथ में पहुंचे हैं उनका कहना है कि इस युवक के खिलाफ फिलहाल कार्रवाई हो जानी चाहिए। अगर नहीं है तो फिलहाल पार्षद के खिलाफ कार्रवाई फिलहाल होनी चाहिए। फिलहाल ये लाइव तस्वीरें आप जिला सचिवालय से देख रहे थे और हमारी अपील रहेगी प्रशासन से कि इस व्यक्ति जो एक छात्र है फिलहाल उसके खिलाफ इन्होंने आरोप लगाए हैं पार्षद के खिलाफ कि इनके खिलाफ जो है एक झूठी शिकायत पैसे हड़पने के नाम पर, जिसमें पुलिस की पूरी पूरी मिलीभगत है, तो उनके खिलाफ कार्रवाई ज़रूर होनी चाहिए। तो फिलहाल अब मुझ मोहित को दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।